और चलिए अब बात करते हैं महापर्व छठ की। लोक आस्था का महापर्व छठ को लेकर अब तैयारी जोरों शोरों पर है। बिहार के सभी छठ घाटों पर अब साफ सफाई की जा रही है। नेताओं से लेकर प्रशासन तक सभी तैयारियों का जायजा लेने पहुंच रहे हैं। हिंदू पंचांग के मुताबिक हर साल कार्तिक महीने के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि से छठ पूजा का त्योहार मनाया जाता है। ये महापर्व पूरे चार दिनों तक चलता है, जिसकी शुरुआत नहाय खाय से होती है। छठ पूजा का मुख्य व्रत कार्तिक मास में शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि पर रखा जाता है। इस दिन महिलाएं अपनी संतान की लंबी उम्र और अच्छी सेहत भविष्य के लिए सूर्यदेव और छठी मैया की पूजा करती हैं। इस महापर्व के दौरान महिलाएं पूरे 36 घंटे का निर्जला व्रत रखती हैं। इसी वजह से छठ के व्रत को सबसे कठिन व्रतों में से एक माना जाता है। इस बार 5 नवंबर को नहाय खाय के साथ छठ महापर्व की शुरुआत होने जा रही है। उसके बाद 6 नवंबर को खरना पूजा, 7 नवंबर को संध्या अर्घ और 8 नवंबर को पूजा का समापन हो जाएगा। तो छठ महापर्व को लेकर गंगा सफाई का अभियान भी patna में चलाया जा रहा है। दिवाली के बाद पूजा के अवशेष लोग गंगा में प्रवाहित करते हैं, उसको ध्यान में रखते हुए सभी घाट पर सफाई कर्मचारी लगाए गए हैं। इसके अलावा माइकिंग भी की जा रही है ताकि लोगों को इस बात की जानकारी लग सके। जिला प्रशासन की तरफ से अवशेष को एकत्रित किया जा रहा है, गंगा घाटों में उसे नहीं फेंकना है। छठ में स्वच्छता और सफाई का काफी ध्यान रखा जाता है। इसी को लेकर जिला प्रशासन की तरफ से हर एक घाट पर इसकी तैयारी की गई है।
छठ महापर्व को लेकर जिला प्रशासन लगातार तैयारी कर रहा है और घाटों की सफाई सबसे महत्वपूर्ण है। और इसी कड़ी में राजधानी patna के विभिन्न घाटों पर मजिस्ट्रेट और सेक्टर प्रभारी नियुक्त किए गए हैं। इसके अलावा सफाई कर्मचारी भी नियुक्त किए गए हैं और सफाई कर्मचारी लोगों को हिदायत भी दे रहे हैं कि घाटों की सफाई करें और घाटों पर जो पूजन सामग्री है उसे इधर उधर ना फेंके। जानेंगे किस तरीके से यहाँ पे घाट सफाई को लेकर काम चल रहा है।
नगर निगम अपना टीम रखी हुई है क्योंकि गंगा को दूषित नहीं करना हम लोग को नमामि गंगे के अनुसार। तो यहाँ पे हम लोग पूरी टीम लगाए हुए हैं और जो भी पूजा की सामग्री है, जो अभी दीपावली में जो लोग भसान करने आ रहे हैं उसको हम लोग बनाए हुए हैं निगम का वहाँ पूजा जगह, तो वहीं पे हम लोग डलवा रहे हैं। गंगा में गंदगी हम लोग नहीं डलवा रहे हैं और हम लोग पूरा तत्पर हैं, पूरा नगर निगम तत्पर है। आपको भी दिख रहा होगा घाट की साफ सफाई बहुत अच्छी।
ये डंपिंग बनाया गया है।
हाँ, डंपिंग यार्ड बनाया गया है जगह जगह पे, वहाँ वहाँ पीछे भी। और हम लोग एकदम ऑन ड्यूटी हैं हर घाट पे। यहाँ पे जैसे दस लोगों की टीम है और जो अभी साफ सफाई देख रही है, इसी तरह हर एक घाट पे आपको मिल जाएंगे।
क्या नाम हुआ आपका?
मेरा पंकज कुमार, स्वच्छता पदाधिकारी।
स्वच्छता पदाधिकारी को प्रत्येक घाटों पर तैनात किया गया है, इसलिए कि दीपावली के बाद जो पूजा के अवशेष होते हैं लोग गंगा नदी में फेंकते हैं। इसके अलावा जो लोग पूजा अर्चना करते हैं वो फेंकते हैं। तो ऐसे में उन लोगों से जिला प्रशासन ये अपील कर रहा है कि गंगा को साफ रखें ताकि छठ महापर्व में जो स्वच्छता का खास ध्यान ध्यान रखा जाता है और गंगा की सफाई को लेकर भी लगातार मुहिम चलाई जा रही है, उसका फायदा लोगों को मिल सके। अपने सहयोगी अभिषेक के साथ सनी, जी मीडिया, patna.
तो छठ महापर्व को लेकर तैयारी अब अंतिम दौर में है। patna जिला प्रशासन लगातार घाटों का निर्माण करने में जुटा है। patna में लगभग 109 गंगा घाटों को जिला प्रशासन की तरफ से तैयार करवाया जा रहा है। patna में कई ऐसे घाट हैं जो खतरनाक श्रेणी में हैं। यही वजह है कि उन घाटों पर लाल कपड़े लगाए गए हैं। इनकी बैरिकेडिंग कर इन्हें घेर दिया गया है ताकि लोग वहां ना जा सके।
छठ महापर्व को लेकर घाटों का निर्माण अब लगभग पूरा हो चुका है और इस तरफ की तस्वीर हम आपको दिखाएंगे। लाइट की भी व्यवस्था कर दी गई है। इसके अलावे वॉशरूम, चेंजिंग रूम, पार्किंग सहित तमाम तरह की व्यवस्था की गई है। लगभग 109 घाटों को चिन्हित किया था, जिसमें कई ऐसे घाट हैं जो खतरनाक घाट की श्रेणी में है। दीघा पुल के नीचे का ये घाट है और यहाँ भी खतरनाक घाट पर लाल कपड़े लगा दिए गए हैं ताकि लोगों को ये जानकारी मिल सके कि ये घाट खतरनाक है, पूजा करने योग्य नहीं है और लोग यहाँ न आए। जिला प्रशासन की तरफ से लगातार तैयारी चल रही है और अब इस तैयारी को अंतिम रूप दिया जा रहा है। तो निश्चित तौर पर जिला प्रशासन ने जो इन घाटों को चिन्हित किया था उसमें कई ऐसी घाटें हैं जो खतरनाक है, जहां लोगों को उतरने की सुविधा नहीं है, जहां गंगा नदी के किनारे काफ़ी गहराई है, तो जिसको लेकर बैरिकेडिंग भी की गई है। गंगा नदी में लगभग दो मीटर के आसपास की वो दूरी है जहां बैरिकेडिंग कर दी गई है। इसके अलावा लाल कपड़े लगा दिए गए हैं और लोगों को इस घाट पर न जाने की हिदायत भी दी गई है। और इस तरफ की अगर हम तस्वीर दिखाएं तो सभी तरह की व्यवस्थाएं जो है पूरी की गई है। नदी में भी लोगों को उतरने की व्यवस्था की गई है ताकि लोग ज़्यादा पानी में न जाएं। और छठ व्रती के लिए जो व्यवस्थाएं घाट पर की जाती है उन सभी व्यवस्थाओं को अब लगभग पूरा कर लिया गया है और 21 सेक्टर में बांटा गया था, जिसे अलग-अलग पदाधिकारी देख रहे थे। और सबसे महत्वपूर्ण पार्किंग को लेकर जो व्यवस्थाएं थी उसे देखना था, इसलिए कि अमूमन जब भी छठ घाट पर लोग गाड़ियों से आते हैं तो पार्किंग की समस्या उत्पन्न हो जाती है और यही वो वजह है कि जिला प्रशासन ने पार्किंग को लेकर भी इस तरफ व्यवस्था की है। तो निश्चित तौर पर इस बार लगभग एक दर्जन वैसे घाट होंगे जो खतरनाक घाट की श्रेणी में है। हालांकि अभी तक इसको लेकर अद्यतन लिस्ट जारी नहीं की गई है, लेकिन जिन घाटों पर पूजा करने योग्य नहीं है, नहाने योग्य नहीं है, उन घाटों पर लाल कपड़ों से घेर दिया गया है ताकि जो छठ व्रती है, जो लोग हैं, उस घाट पर न जाए। जिला प्रशासन लोगों से ये अपील भी कर रहा है कि घाटों को जो जिला प्रशासन की तरफ से चिन्हित की गई है उन्हीं घाटों पर वो पूजा करे और तमाम तरह की व्यवस्थाएं अब लगभग पूरी हो चुकी है। अपने सहयोगी अभिषेक के साथ सनी, जी मीडिया, patna.
लोक आस्था का महापर्व छठ में अब बस कुछ दिन बचे हैं। छठ पर्व को लेकर।